तो आज की जो अपडेट निकल के आ रही है वो है बिहार स्कूल एक्जामिनेशन बोर जो BCEC है उसकी तरब से आ रही है किस पोस्ट के लिए तो बिहार बोर्ट सीटी मेनेजर रिकूर्टमेंट 2020 की जो वेकैंसी है उसका नोटिफिकेशन पूरा का पूरा मैं डिटेल में य रिकूर्टमेंट होने वाली है तो चलिए आगे देखते हैं इंपोर्टेंट डेट क्या है इसकी और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है तो सबसे पले इंपोर्टेंट डेट की बात करते हैं तो स्टार्टिंग डेट अगर हम देखे तो 28 एप्रिल 2020 से फॉर्म फिल की बात करते हो तो अप्लिकेशन भी जैननल अभीसी के लिए जो है बाइसो रुपए रखी गई है 2200 और स्राट और जो जो है ब्यान कोटे के जो भी दार थी अंके लिए 200 रुपय रखी गई है पेमेंट की बाद कर तो पेमेंट विल बी मेड थू डेबिट कार्ड, करेट कार्ड या नेट बैंकिंग यह चलान से आप कर सकते हैं उसके बाद हम बात करें जॉब लोकेशन की तो जॉब लोकेशन जो आपका रहेगा वो बिहार में रहेगा उसके बाद एज लिमीट की बात करते हैं तो एज जो है आपका एक जन्वरी 2020 का उन सार काउंट किया जाएगा मिनिमम एज की अगर हम बात करते हैं तो 18 years आपकी एज होनी चाहिए मिनिमम उसका maximum age की बात करते हैं और अगर फिमेल काटेगरी के कंडिडेट है तो आपको जो है 40 years age जो है maximum age दिया हुआ है 40 years तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं एज लेक्सेशन की बात करते हैं तो अगर आप OBC या फिर SCST काटेगरी से बिलोंग करते हैं और बिहार के निवास या तो आपको जो है आपको प्रभाइड कर दिया जाएगा उसके बाद जो नेचर जो है वो किस टाइप का है तो पहले ही मैं बता जो कहाँ contractual basis पर है contract basis पर जोब है उसके बाद अगर दोस्तों अगर आपने एक क्या सब्सक्राइब नहीं किया अगर नहीं है तो सब्सक्राइब जरू कर लें क्योंकि इस तरह बहतरीन अपडेट आते रहते हैं इस चैनल पर और काफी सारे वीडियोज भी आने वले समय में आते रहेंगे इस चैनल पर आगे की जनकारी तकता है category wise जो है पोस्ट का distribution किस तरह से किया गया तो male candidate के लिए 105 पोस्ट यहां पर दिया गया जिसमें की जनरल के 38 पोस्ट है EWS के जो है 10 पोस्ट है उसके बाद BC के 14 पोस्ट है EBC के 22 पोस्ट है उसके बाद SC के 19 और फिर SD के 2 पोस्ट है उसके बाद बात करें female category के तो female category में 52 पोस्ट यहां पर दिया हुआ है जो कि जेनरल के लिए अगर बात करें तो 21 पोस्ट है, उसके बाद EWS में 5 पोस्ट है और BC में 6 पोस्ट है, बाकि अगर हम EBC का बात करें तो 10 पोस्ट है और SC का 9 पोस्ट, उसके बाद अगर ST के बात करें तो 1 पोस्ट है और RCG की बात करें तो 6 पोस्ट है, उसके बात करें त तो पेसकेल काफी बढ़िया मिल जागा आपको 40,000 पर मंत का पेसकेल यहां रखा गया है तो 40,000 पर मंत आपको पेसकेल मिल जागा अगर आपका सेलेक्शन होता है तो इसमें बोला कि Candidate Having, MBA या फिर Diploma in Public Administration या फिर Master Degree in Town Manager या फिर Planning and Development from any recognized university will be eligible for this post अगर आपके पास यह जो है डिग्री है इसमें सो कोई भी educational qualification है आपके पास तो आप जो है eligible है इस post के लिए उसके बाद आगे बात करें कि selection जो है कैसे किया जाएगा आपका तो selection के लिए आपको पता है कि online या offline कुछ भी exam conduct हो सकता अभी finalize नहीं हुआ या तो online या फिर offline exam आपका conduct करवाया जाएगा उसके बाद आपका skill test होगा उसके उनसार आपका merit list बनाया जाएगा और आपका selection ह हो जाएगा यहाँ पर तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही अगर चैनल पर नए है तो subscribe कर दीजिए और like जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ share जरूर कर दीजिएगा और comment जरूर करने के वीडियो कैसा लगा thanks for watching this video